तो भाई लोग कैसे हो आप सभी, बात करने वाले the last house on the left movie के बारे में, जो कि एक क्राइम thriller मूवी होने वाली है। अब मूवी कैसी है और मूवी में क्या क्या देखने को मिलता है, तो सच कहूं तो मूवी में बहुत कुछ देखने के लिए मिलता है, जो कि उसका अंदाजा तो मुझे भी बिल्कुल नहीं था कि ऐसा कुछ देखने के लिए भी मिलेगा। बात करें मारिया नाम की एक जवान लड़की जो कि अपने मॉम डैड के साथ वेकेशन मनाने के लिए एक ऐसे इलाके में जाती है जहां ज्यादा घर नहीं है। वहां पर जो है ना घूमने का ही जो है ना जगह होता है, जहां जो है ना गिने चुने लोग घूमने और वेकेशन मनाने के लिए आते हैं, जहां शांत इलाका होता है, क्योंकि ज्यादातर लोग शांत जगह पसंद करते हैं वेकेशन मनाने के लिए। वहां पर जो है ना बात करें तो मारिया की मुलाकात एक जस्टिन नाम के लड़के से और साथ साथ में एक लड़की से हो जाती है और तीनों में दोस्ती हो जाती है। और मारिया जो है ना और वो लड़की जस्टिन के घर पर जाते हैं, वहां पर खूब मौज मस्ती करते हैं, थोड़ा नशा उशा भी कर लेते हैं। लेकिन इस बात का मारिया और उस लड़की को और यहाँ तक कि जस्टिन को भी पता नहीं होता कि आगे जो है ना क्या क्या होने वाला है, क्योंकि जस्टिन के जो पिताजी हैं और उसके जो दोस्त वो किस टाइप के लोग हैं और क्या क्या कांड करके बैठे हुए हैं, ये तो जस्टिन को भी अंदाजा नहीं था कि उसके पिताजी किस टाइप के लोग हैं। जब जस्टिन के पिताजी अचानक घर पर आ जाते तो देखते हैं जस्टिन और दो लड़कियां को, जो कि थोड़े इधर उधर के कपड़े के हालत में होते हैं। अब यहाँ पर जस्टिन के पिताजी अपने खुद बेटे को पकड़ लेता है और जो ना साथ में दो लड़कियों को पकड़ता है और एक बहुत ही दूर जो ना सुनसान जंगल जो है होता है उस बीच में ले जाते हैं और वहां पर जो भी देखने को मिलता है होश उड़ा देने वाला था। लेकिन वहां पर क्या होता है मारिया उस लड़की के साथ, क्या मारिया और उस लड़की का इज्जत लूट लिया जाएगा, क्या वहां पर जो है ना इज्जत लूट कर उन्हें मार दिया जाएगा, क्या या फिर मारिया वहां से जो है ना और वो लड़की जो है ना जिंदा वापस वहां से निकल कर भाग पाएगी, क्या होता है एंड एंड वहां पर, वो सब कुछ जानने के लिए आपको ये मूवी देखने पड़ेगी। देखो यार ये मूवी 18 प्लस है तो उस टाइप का सीन तो जाहिर सी बात है देखने के लिए मिलेगा और साथ साथ में ऐसे ब्रूटल सीन जो कि आपको होश उड़ा देने के लिए काफी होने वाले हैं। हाँ ज्यादा नहीं है लेकिन जितना भी है सच में होश तो उड़ा ही देंगे। और साथ साथ में दरिंदगी से भरी हुई सीन जो कि आपको जो है ना इमोशनल भी कर देने वाले हैं, ऐसे सीन जो कि आप खुद जो है ना अपने आप को इमोशनल होने से रोक नहीं पाओगे। मूवी जैसे जैसे आगे बढ़ती है एक ट्विस्ट आता है, ट्विस्ट आने के बाद भैया इस मूवी में और भी जान आ जाती है और देखने का जो है ना इस मूवी का मजा और भी दुगना हो जाता है। बात करें इस मूवी में जितने भी कास्ट भाई साहब सभी ने हर एक सीन में जान ही डाल दी है, चाहे वो ब्रूटल सीन हो, खून खराबे वाला सीन हो या दरिंदगी वाली सीन हो, हर एक सीन में जो है ना ऐसा लगता है कि वो सच में किसी के साथ ऐसा जो है ना ब्रूटल वाला या दरिंदगी वाला कोई जो है ना कर रहा है, मतलब कोई जो है ना हर एक सीन में जो है ना एकदम सा घुल ही जाते हैं सभी के सभी, और इस वजह से आप हर एक सीन को कनेक्ट कर पाओगे और हर एक सीन को मजा भी जो है ना फुल ले पाओगे। लेकिन बात आती है तो ये मूवी जो है ब्रूटल और दरिंदगी जो है ना और उस टाइप के सीन से भरी पड़ी है, तो इस टाइप के सीन जो है ना आपको देखना पसंद है, इस टाइप की मूवी देखना आपको पसंद हो तभी इस मूवी को आप देखना। बाकी बात करें तो मूवी तो मुझे अच्छी लगी, इस टाइप की मूवी मुझे पसंद भी है, लेकिन इस टाइप की मूवी जो है ना ज्यादातर लोगों को देखना भी पसंद नहीं होता है। तो आप किस टाइप की मूवी देखना पसंद करते हो इस हिसाब पे आप इस मूवी को एंजॉय कर सकते हो। बाकी गाइस इस मूवी को प्राइम वीडियो पर जाकर एंजॉय कर सकते हो। मिलेगा अगली वीडियो में, बाय।